नमस्कार दोस्तों, हमारे हिंदी न्यूर्ज चैनल में आपका स्वागत है, कटियार के बयान पर वाडरा का पोस्त, कहा विविदता में एकता की ताकत खो रहा देश, कंग्रेस पार्टी की ओर से मोधी सरकार पर जम कर हमला बोला जा रहा है, पार्टी अध्यक्ष राहूल ने सरकार को राफेल डील पर गेरा हुआ है, पूर अध्यक्ष सोनिया गांधी ने रोजगार के मुद्दे पर हमला बोला था, अब सोनिया गांधी के दामाद रोबर्ट वाडरा ने भी मोधी सरकार पर हमला बोला है, अपने फेस्बुक पोस्त में वाडरा ने लिखा है, कि इस सरकार के अंतरगत हम नेताओं से कई इस तरह के बयान सुनते हैं, जो कि समाज को बांटने का काम करते हैं। रोबर्ट वादरा का ये पोस्ट बीजेपी नेता विने कटियार के ताजमहल को लेकर दिये गए बयान पर दिया है। गौर्तलब है कि आगरा में होने वाले ताजमहोत सब को लेकर कटियार ने कहा था कि वहां पर ताजमहल का नाम तेजो महल होना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने कहा था कि मुसल्मानों को पाकिस्तान चले जाना चाहिए। वादरा ने लिखाक कि हमारा देश महात्मा गांधी का देश है, जिन्होंने हमें अहिंसा, सेक्यूल रिजम सीखाया है। उन्होंने लिखाक कि आज के भारत में धर्मनिर पेक्षता, घरिना विरोधी और उपदरव की नीती को बढ़ावा मिल रहा है। उन्होंने लिखा कि यह हमारे लिए काफी शर्मनाख है, भारत अपनी विविदता में पहचान की ताकत को खो रहा है, क्या हमें ऐसे लोगों को देश को बांटने देना चाहिए, इस प्रकार की बयानवाजी बंध होनी चाहिए। सोनिया ने भी किया था वार, गुरुवार को पूर्व पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी ने भी मोधी सरकार पर जम कर हमला बोला था। उन्होंने सभी कांग्रेस कारेकरताओं से कहा है, कि वह समय से पहले चुनाव के लिए तयार रहें। उन्होंने कहा कि अगले एक साल में हमें कई राजियों के चुनाव का सामना करना है, इसके अलावा केंद्र सरकार पहले लोक सभा चुनाव भी करा सकती है, जिस तरह 2004 में कराया गया था। उन्होंने कहा कि 2014 की हार हमारे लिए एक जटका थी, उन्होंने कारेकरताओं से कहा कि हमें मोधी सरकार की कमियों पर कम बल्कि अपनी रणनीती पर काम करना चाहिए और लोगों को बताना चाहिए। भी खोते जा रहे हैं। सोनिया ने कहा कि रोजगार के लिए नया इन्वेस्टमेंट होना जरूरी है, लेकिन पिछले चार सालों में ऐसा नहीं हो पाया है। दोस्तों हमारी हर न्यूज को लाइक वर शेयर करे और चैनल को सब्सक्राइब करे। धन्यवाद।